Hi friends, welcome to my kitchen. हम बाउल में डालेंगे एक चौथाई कप बासमती राइस, चावल, एक चौथाई कप मूंग दाल। तो इसे हम धोएँगे पानी से और फिर पानी में भिगो के रखेंगे पंद्रह मिनट के लिए। तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं, इसे भिगोने के लिए रख देते हैं। हम्म। ये मैंने दो कप पालक लिए, गर्म पानी में डालें, सिर्फ तीन मिनट के लिए उबालें, उससे ज़्यादा नहीं, वरना कलर ख़राब हो जाएगा। तो इसे उबलने देते हैं, ब्लांच करना है, मतलब सिर्फ पालक को नरम करना है पानी में। देखें पालक नरम हो गई है। अब हम मिक्सी में ये पूरी पालक डालेंगे, पानी नहीं डालना है, ध्यान रहे इस बात का। तो पालक में हम डालेंगे एक छोटा चम्मच तेल, ताकि इसका कलर बराबर ग्रीन ही रहे, इसीलिए एक छोटा चम्मच तेल ज़रूर डालिएगा। और बिना पानी के हम इसे ब्लेंड कर लेंगे। कढ़ाई में डालें दो टेबल स्पून जितना तेल। इसमें हम डालेंगे हींग, थोड़ी चुटकी हींग, आधा छोटा चम्मच जीरा, एक तेज़ पत्ता, दो लहसुन की कलियाँ, एक हरी मिर्च। इन सबको भून लेंगे हम तेल में सिर्फ तीस सेकंड के लिए, कुछ भी जलना नहीं चाहिए। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी प्याज, जिसको मैंने चॉप किया है फाइन। प्याज डाल दें इसमें। प्याज को भी सिर्फ हम दो मिनट फ्राई करेंगे, उससे ज़्यादा नहीं, प्याज को कलर नहीं देना है। तो इसे पकने देते हैं दो मिनट तक। अब हम इसमें डालेंगे पालक की प्यूरी, जो हमने ब्लेंड की थी तेल के साथ, एक छोटे चम्मच तेल के साथ। ये देखें, इससे कलर इसका ग्रीन ही रहेगा तेल डालने की वजह से। और अब हम इसे पकाएंगे पालक को दो मिनट, ज़्यादा ना पकाएं। अब हम इसमें डालेंगे धुले हुए और सोख की भिगोए और धुले हुए चावल और दाल। मैंने इसका पानी फेंक दिया था चावल और दाल का। अब हम इसे इसे भी भून लेंगे। चावल और दाल को पहले तेल में भूनना है पालक के साथ, फिर ही हम पानी डालेंगे। इससे अच्छा टेस्ट आता है चावल दाल को रोस्ट करने से। इसमें हम डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी, एक चौथाई छोटा चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, और इसमें अब हम डालेंगे एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। बस यही मसाले इसमें जाएंगे। अब हम मसालों को भून लेंगे पहले, फिर ही पानी डालेंगे। तब तक भूनें जब तक हल्दी और धनिया की खुशबू नहीं आ जाती, दोनों का कच्चापन चला नहीं जाता। अब हम इसमें डालेंगे, पहले हम दो कप पानी डालेंगे, बाद में हम कंसिस्टेंसी एडजस्ट करने के लिए एक कप पानी डालेंगे अगर ज़रूरत पड़ी तो।
ये मैंने मेजर करके मिक्सी में पानी डाला था। टोटल मैंने तीन कप पानी लिया था तो मैंने दो कप अभी डाला, एक कप मैं बाद में डालूँगी। अब हम इसे ढक देंगे। पहले डालें हस्ब ज़ायका नमक और इसमें डालें एक छोटा चम्मच बटर, इससे अच्छा टेस्ट आएगा। बटर किसी भी सब्ज़ी में ज़रूर डाला करें, चावलों में भी। अब हम इसे ढक देंगे 10 मिनट मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे। तो 10 मिनट तक इसे पकने देते हैं मीडियम फ्लेम पे। तो ये देखें पानी सूख गया है और चावल और दाल पक गए पर ये गाढ़ा है तो हम इसमें पानी और डालेंगे। एक कप पानी डालें और इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर लें। और अब हम इसे ढक देंगे और ढक के 10 मिनट लो गैस पे पकाएँगे, क्योंकि दाल और चावल को गलाना भी तो है। तो 10 मिनट लो गैस पे पकाएँ। तो ये देखिए इसे दो मिनट, दस मिनट हो गए हैं, दाल चावल गल गए मैंने थोड़े खा के देखे हैं। और अब हम इसे सर्व करते हैं प्लेट में। बस ये तैयार है, ज़रूर बनाइएगा, अच्छी बनती है सब्ज़ी जो खिचड़ी। Thank you for watching. Please like, share, comment, subscribe. Your views matters a lot. Press bell icon button, घंटे के बटन को ज़रूर दबाएँ। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। अपना ख्याल रखें। Thank you.